हाँ देखिए, प्राय एक सवाल सामने आता है कि आर्य समाज मैरिज और कोर्ट मैरिज दोनों एक ही चीज़ है। बहुत से लोग सोचते हैं कि कोर्ट मैरिज को ही आर्य समाज मैरिज बोलते हैं और आर्य समाज मैरिज को ही कोर्ट मैरिज बोलते हैं, जो कि बिल्कुल जो ये दोनों प्रक्रियाएं हैं बिल्कुल दोनों अलग हैं। जैसे कि कोर्ट मैरिज की जहां तक बात है, कोर्ट मैरिज जो होती है उसके अंदर सप्तपदी जो है वो अनिवार्य नहीं है। सप्तपदी मतलब सात फेरे लेना, कोई रिचुअल करना, ये अनिवार्य नहीं है। इसके अंदर पेपर बेस आप मैरिज रजिस्ट्रार के सामने पेश होते हैं और वहाँ पहले आप एप्लीकेशन डालते हैं, वहाँ पेश होते हैं, वहाँ रजिस्टर में आप साइन करते हैं, आपके जो गवाह आते हैं वो सारे के सारे गवाह वहाँ मौजूद होते हैं और उनकी प्रेजेंस में आपकी जो शादी हो जाती है। तो ये एक सामान्य प्रक्रिया कोर्ट मैरिज के। परंतु आर्य समाज मैरिज क्या है? आर्य समाज मैरिज के अंदर आप लोग जब आर्य समाज मंदिर जाते हैं, सर्टिफाइड आर्य समाज मंदिर में जाते हैं आप, वहाँ आर्य समाज मंदिर में जाने के बाद में आप अपने डॉक्यूमेंट्स वहाँ देते हैं, उन डॉक्यूमेंट्स का सेम डे वेरिफिकेशन होता है। उस उन डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाइड करने के बाद में जो वहाँ पर जो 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 शादी कराने वाले लोग होते हैं, पुजारी होते हैं, वो आपकी प्रॉपर हिंदू रीति से सप्तपदी करा के, सभी संस्कार पूरे करा के, हिंदू संस्कार पूरे करा के आपकी शादी कराते हैं। और आ, आ, हिंदू जो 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 आर्य समाज मैरिज के अंदर ये जरूरी है कि दोनों जो पार्टियां हैं, हस्बैंड और वाइफ, वो दोनों हिंदू होने चाहिए। अगर इन केस उनमें से एक हिंदू नहीं है, दूसरा हिंदू है, तो अब उन्हें पहले कन्वर्जन करना पड़ेगा हिंदू में, उसके बाद में शादी होगी। अब जो मेन डिफरेंस आता है कि दोनों में डिफरेंस है संस्कारों का। आर्य समाज मैरिज में आप गए, आपने सप्तपदी ली, आपने सारे संस्कार पूरे किए, आपने आ, संस्कार पूरे करने के बाद में वहां से सर्टिफिकेट लिया और सर्टिफिकेट लेने के बाद में मैं आपको एक बहुत महत्वपूर्ण चीज बताना चाहता हूं कि आर्य समाज मैरिज का सर्टिफिकेट लेने के बाद में अगर आप उसको रजिस्टर्ड कराना चाहते हैं तो आपको रजिस्ट्रेशन के लिए अवेलेबल रजिस्ट्रेशन के लिए आपको जाना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन के लिए आपको अप्लाई करना पड़ेगा हिंदू मैरिज सर्टिफिकेट को, जो जो आर्य समाज मैरिज सर्टिफिकेट है उसको लगाना पड़ेगा और उसके बाद जो आपकी जो शादी है वो रजिस्टर्ड शादी मानी जाएगी। तो कभी कभार ऐसा होता है कि प्राय लोग धोखा खा जाते हैं कि आर्य समाज मैरिज में का जो सर्टिफिकेट है वो रजिस्टर्ड सर्टिफिकेट है, जो कि बिल्कुल नहीं है। जबकि स्पेशल मैरिज एक्ट के अंडर में प्रॉपर जब शादी होगी तो आपको एक प्रॉपर सर्टिफिकेट मिलता है और उसके अंदर आपको रजिस्टर्ड वो सारी डॉक्यूमेंट्स होते हैं। लेकिन मंदिर से जब हम करके जाते हैं शादी, वो लीगल तो है, वैधानिक भी है, परंतु रजिस्टर्ड नहीं है। और इस रजिस्ट्रेशन की सर्टिफिकेट जब हम आउट ऑफ इंडिया जाते हैं, आउट ऑफ कंट्री जाते हैं, तो तब हमें उसकी जरूरत पड़ती है। तो जब भी आप कोर्ट मैरिज करें आ, या आर्य समाज मैरिज करे तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि आपको मैरिज रजिस्ट्रेशन कराना ही है। क्योंकि अगर आप नहीं कराएंगे और बाद में आ, किसी भी स्थिति में हमने बहुत बुरी बुरी कंडीशंस इस पेशे में देखी हैं जिसमें बाद में लड़कियां मुंह भी लड़कियां भी मुंह कर जाती हैं, लड़के भी मुंह कर जाते हैं, तो उससे थोड़ी सी प्रॉब्लम पैदा होती है। परंतु इस अगर आप रजिस्टर्ड कराओगे तो वो जो आपकी जो एक या दो परसेंट की जो परेशानी है वो परेशानी भी खत्म हो जाएगी और फर्दर आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी। और देखिए, कोर्ट मैरिज और आर्य समाज मैरिज, इन दोनों के अंदर जो मूलभूत अंतर मैंने बताया रजिस्ट्रेशन का है। शादियां दोनों वैलिड हैं, दोनों लीगल हैं। आप ये देखिए कि आपको शादी जल्दी करनी है, देर में करनी है, तो ये आपकी जो स्थिति है उस पर निर्भर करता है। और इस बाबत अगर आप कोई भी सवाल, आपके मन में कोई भी शंका है, वो अगर आप हमसे पूछना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में या हमें कॉल करके या हमें ईमेल करके हमें कांटेक्ट कर सकते हैं।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।